हलो गाईज, वेलकम बैक टु माई चैनल, आज की इस वीडियो में हम ओनलाइन जीवन परमान पत्र का सर्टिफिकेट जनरेट करेंगे, तो यह सर्टिफिकेट जनरेट करना बहुत ही इंपोर्टन्ट है, तो एकनोमिक्स टाइम्स के अनुसार, जीवन परमान पत्र स्टार् पोर्टल में फटापर से लॉगिन कर लेंगे, अगर आप एक CACV ली है तो, अगर आप CACV ली नहीं है, तब भी आप कर सकते हैं, पर आप तो आप वीडियो पे बने रहे हैं, यह बात मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो देख पार रहें, लॉगिन हो जाने के बा इसके बाद प्रोसीड में जाएंगे, यहाँ पे देख पार है निव जीवन परमान, यहाँ पे किलिक करेंगे, सबसे पहले आपको एपलिकेंट का मोबाइल नंबर इंटर करना पड़ेगा, इसके बाद नेम ओफ पेंसनर, जो पेंसनर वेकती है एपलिकेंट, जिसके लि के लिए एपलिकेंबल है, वो स्लेट करेंगे, इसके बाद आप अपना पीपीओ नंबर को इंटर कर लेंगे, इसके बाद ड्रॉप डन यहाँ पे करेंगे, सैंक्सिंग ऑथरिटी, जो भी आपका डिपार्टमेंट है, एकजपल, स्टेट गौर्वर्मेंट, सेंटल गौ इंटर कर लेंगे, याद रिखेंगे, बैंक अकाउंट नंबर कैरफोली इंटर करेंगे, मिस्टेक ना करेंगे, इसके बाद अभी तक जो भी डीटेल आपने इंटर किया है, एक बार आप क्रॉस चेक कर लेंगे, और लास्ट में नीचे देख पा रहे है, कैप्चा, कैप बढ़ जाएंगे, इसके बाद आप अपना अधान नंबर इंटर करेंगे, नीचे में देख पा रहे है, आडी सर्विस फॉन्ट, सक्सेस्पुली, यह आपका वो होना चाहिए, यहाँ पर यह सक्सेस्पुली नहीं होता है, तो फिर आपका बायमेट्रिक आथिंटिकेशन नहीं काम करेगा, तो यह सक्सेस्पुल जब दिखा दिया जाता है, तो नीचे में देख पारे, स्टार्ट स्कैन, यहाँ पर आप किलिक करेंगे, किलिक करते ही, आपका जो डिवाइस है, उसमें रेट लाइट बिलेंकिंग होगा, वहाँ पर ऑथिम्टिकेट करेंगे, अ आपका जीवन परमान सर्टिफिकेट इस क्रियेटेट, वहाँ पर आप सर्टिफिकेट नमबर देख पाएंगे, उसे आप फोपी कर लेंगे, और नीचे में देख पारे, यू कें डाउनलोड, यह वाला लिंक में किलिक कर देंगे, इसके बाद आप अपना अगर आप सीज़ सीवन नहीं हैं, और आप खुझ से करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इस वेबसाइट में आएंगे, आने के बाद यहाँ पर देख पारे हैं, यहाँ पर आप किलिक करेंगे, इसके बाद आप नीचे के तरफ स्कॉल डाउन करेंगे, और यहाँ पर इक पार हैं, कई सारे ओप्सन से, आप चाहें तो PC से या मुबाइल से भी खुझ से कर सकते हैं, यहाँ तक की ओफिस भी जा सकते हैं, तो आप अपने मुबाइल से अगर जनरेट करना चाहते हैं, अपने सर्टिफिकेट को तो यहाँ पर आप इसमें किलिक करेंगे और इस वो मुर्फुकर डिवाइस भी होना चाहिए और उसमें रिजिस्टर डिवाइस होना चाहिए, तब यह आप खुझ से कर पाएंगे, अगर आप डेक्शॉप से करते हैं, यानि कि कम्प्टूटर यह लैप्टॉप, तो इसमें यह सौफ्टवर इंस्ट्रॉल होना चाहिए साथी साथ डिवाइस भी होना चाहिए, तब ही आप खुझ से जनरेट कर पाएंगे, प्रॉसेस बिल्कुल सेम रहेगा, अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्फूर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर आभी तब नहीं किये हैं तो इससे आपको इसी तरह से इ झाल